हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं फर्स्ट ऑफ सितंबर यानी एक्सपायरी डे के दिन हम LIVE MARKET में कैसे ट्रेड ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पे जो भी कुछ सीखा, चाहे वो TRADING STRATEGY हो, चार्ट पैटर्न हो, इन सबको इम्प्लीमेंट करते हुए यहाँ पे हम फर्स्ट ऑफ सितंबर यानी एक्सपायरी डे के दिन अपना ट्रेडिंग सेटअप फॉर्म करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और अपना ट्रेडिंग सेटअप फॉर्म करते हैं LIVE MARKET में। जो भी सिचुएशन हमें देखने को मिलता है उसके बेसिस पे हम LIVE MARKET में ट्रेड करते हैं। तो यहाँ पे अगर आप अभी देखें तो मार्केट ओपन हुए जस्ट एक मिनट ही हुआ, मार्केट ओपन हो गया। लेकिन मार्केट ओपन होते ही यहाँ पे हमें ट्रेडिंग डिसीजंस लेने का मौका मिल रहा। कैसे मिल रहा है? यहाँ पे दो तीन अपॉर्चुनिटी दे रहा है, दो तीन तरीके से यहाँ पे आप ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। सबसे पहला क्या है कि मार्केट यहाँ पे आपका गैप डाउन ओपन हुआ है और हमने आपको गैप डाउन वाला TRADING STRATEGY ऑलरेडी बता दिया, जिसका जिक्र हमने पिछले कई वीडियो में किया है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा हमारा गैप डाउन वाला TRADING STRATEGY, तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, नहीं तो आप आई बटन पे भी क्लिक करके देख सकते हैं। तो गैप डाउन वाला TRADING STRATEGY क्या है कि जिस भी प्राइस पे ओपन हुआ उसको हम मार्क कर लेंगे और वो मेरा एसएल बन जाएगा। अब यहाँ पे हम 10 से 15 मिनट वेट करेंगे, अगर इस प्राइस को ब्रेक करके नीचे नहीं जाता है तो 10 से 15 मिनट बाद जिस भी प्राइस पे ये मिलेगा वहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और मेरा छोटा सा स्टॉप लॉस होगा और टारगेट प्राइस यहाँ पे हमारा काफ़ी बिग हो जाएगा। टारगेट प्राइस हम थोड़ी देर बाद डिसाइड करेंगे जब यहाँ पे हम एग्जीक्यूट करेंगे। तो, तो पहला TRADING STRATEGY हमारा ये हो गया गैप डाउन। दूसरा TRADING STRATEGY के बेसिस पे भी यहाँ पे हम सेम ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जिस प्राइस पे ये आपका ओपन हुआ है वही इसका लोएस्ट पॉइंट भी बन गया और ये ओपन हुआ लगभग आपका 17,485 के करीब और यही इसका लोएस्ट पॉइंट भी है। मतलब यहाँ पे open equal to low criteria को फुलफिल किया है। तो जब भी ऐसा कुछ हो open equal to low criteria को फुलफिल करे, आपको लोएस्ट पॉइंट से थोड़ा सा नीचे एसएल लगाना है और यहाँ पे आपको बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करना है। यहाँ पे भी आप थोड़ा सा 5 से 10 मिनट वेट कर सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ पे बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे तीसरा काम एक और हुआ है कि आपका 17,500 का जो क्रूशियल लेवल है उसको ब्रेक करके उसके नीचे ही गैप डाउन ओपन दिया था, लेकिन यहाँ से ऊपर निकला है और इस लेवल को ब्रेक करते हुए अभी इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे भी हम वेट करेंगे, अगर अगला 10 मिनट तक ये सत्रह पाँच सौ के ऊपर ट्रेड करते रहता है। तो यहाँ पे भी हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। तो तीन तीन फैक्टर है जिसके बेसिस पे हम बाई पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं और यहाँ पे हमारा रिस्क भी काफ़ी कम है, यानी जो हमारा एसएल होगा वो काफ़ी छोटा सा होगा और टारगेट जो होगा वो काफ़ी बिग होगा। तो यहाँ पे हम पाँच दस मिनट बाद आपसे मिलते हैं, जब यहाँ पे हमें ट्रेड लेने का मौका मिलेगा तब आपसे मिलते हैं। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आ गए और अभी टाइम हो रहा लगभग आपका नौ बज के पच्चीस मिनट, यानी मार्केट ओपन हुए दस मिनट से ज़्यादा टाइम हो गया है। और यहाँ पे जो मेरा इसका लोएस्ट पॉइंट जिसको हम एसएल के रूप में रखा था वो यहाँ पे हिट नहीं हुआ है। तो सबसे पहला जो हमारा गैप डाउन वाला स्ट्रेटजी है उसको यहाँ पे हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं और यहाँ पे हम 17,550 के करीब बाई साइड की तरफ पोजीशंस यहाँ पे हम इनिशिएट करेंगे, यानी यहीं पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस ले लेंगे। और ये जो पॉइंट है 17,500 जस्ट नीचे, ये मेरा एसएल होगा, यानी एसएल मेरा जस्ट है 60 पॉइंट का। और यहाँ पे अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो सबसे पहला होगा आपका 17,600, 17,650 और 17,700, ये तीन यहाँ पे मेरा टारगेट प्राइस होगा जिसको हम एज ए टारगेट के रूप में यूज कर सकते हैं। तो ये पहला स्ट्रेटजी के बेसिस पे हो गया। चाहे आप यहाँ पे open equal to low strategy ले लो, सारा कुछ हमारा यही रहेगा, एंट्री पॉइंट हमारा यही रहेगा, टारगेट प्राइस हमारा यही रहेगा, एसएल भी हमारा यही रहेगा। और ये सत्रह पाँच सौ के ऊपर अभी तक आपका ट्रेड कर रहा है, एक आपका निगेटिव कैंडल फॉर्म हो रहा है, लेकिन फिर भी इसके ऊपर ही यहाँ पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस हमने ले लिया है, एस एल सिक्सटी पॉइंट का है। ओवरऑल टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो लगभग आपका डेढ़ सौ पॉइंट का ओवरऑल टारगेट प्राइस है। अगर हम यहाँ पे 650 का भी लेते हैं तो 100 पॉइंट का हमारा टारगेट प्राइस बन जाता है। स्टॉप लॉस 60 पॉइंट का, रिस्क रिवॉर्ड भी काफ़ी हद तक मेरे फेवर में, तो इस बेसिस पे यहाँ पे काफ़ी आसानी से ट्रेड लिया जा सकता है। तो यहाँ पे आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं। इन द मीन टाइम हम इसके ऑप्शन चेन को भी एनालाइज कर लेते हैं, देखते हैं कि वहाँ से क्या कुछ हमें हिंट मिल रहा है। यहाँ पे हम nifty के ऑप्शन चेन पे आ गए। अभी टाइम हो रहा नौ बज के सत्ताईस मिनट के करीब और अभी जो nifty आपका ट्रेड कर रहा देख सकते हैं 17,540 के करीब ट्रेड कर रहा है, यानी 550 से स्लाइटली नीचे आया है। अब यहाँ पे हम सबसे पहले ऑप्शन चेन पे 17,500 के लेवल को देखना चाहेंगे। यहाँ पे अगर हम बात करें तो पुट साइड की तरफ लगभग आपका 83 लाख के करीब क्या है पुट राइटर्स मौजूद है और यहाँ पे लगभग आपका 13.5 लाख के करीब पुट राइटर्स का एडिशन भी हुआ है। और इधर अगर हम बात करें तो इधर आपका सिर्फ 34 लाख के करीब क्या है ओपन इंटरेस्ट है और इधर आपका 16 लाख के करीब ओपन इंटरेस्ट का एडिशन हुआ। ओपन इंटरेस्ट का एडिशन स्लाइटली ज़्यादा है, लेकिन ओ आई सत्रह पाँच सौ के लेवल पे बहुत ज़्यादा, इन दोनों के बीच में डिफरेंस बहुत ज़्यादा है, लगभग तीन गुना करीब डिफरेंस है। तो ये हमें दिखा रहा है कि सत्रह पाँच सौ का लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करेगा, यहाँ तक पहुँचने के चांसेस थोड़े से कम दिख रहे हैं।
उसके बाद अगर हम यहाँ पे 17,550 के लेवल पे देखें तो यहाँ पे ओवरऑल आपको 28 लाख के करीब ओआई दिखेगा और इस साइड अगर हम देखें तो इधर आपका 25 लाख के करीब ओआई देखने को मिलेगा। चेंज इन ओआई की बात करें तो चेंज इन ओआई इधर आपका 5 लाख के करीब है और कॉल साइड की तरफ स्लाइटली ज़्यादा 20 लाख करीब है, लेकिन ओपन इंटरेस्ट इधर आपका स्लाइटली ज़्यादा है। तो 550 के लेवल पे नेक टू नेक फाइट होने वाला। लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करें तो थोड़े बहुत पुट राइटर्स का एडिशन हो रहा है, इस लिहाज से अगर आज के सेंटिमेंट के फोकस की बात करें तो स्लाइटली यहाँ पे पुट राइटर्स हावी दिख रहे हैं। तो थोड़ा बहुत आपको अपना एक्सपीरियंस भी यूज करना पड़ेगा, वहाँ से आप थोड़े बहुत कंक्लूजन पे पहुँच सकते हैं। वैसे यहाँ पे अच्छा खासा फाइट होने वाला है, जल्दी इसको ब्रेक करके ऊपर जाने के चांसेस थोड़े से कम दिख रहे हैं। और देखिए लगभग 15-20 मिनट से इसी लेवल के करीब ये ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। अगर हम यहाँ पे 17,600 के करीब देखें तो यहाँ पे क्या कुछ हुआ, यहाँ पे लगभग आपके 56 लाख के करीब क्या दिख रहे हैं, कॉल राइटर्स यहाँ पे दिख रहे हैं। और इधर अगर हम देखें इधर आपका सिर्फ 40 लाख के करीब पुट राइटर्स दिख रहे हैं और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट इधर भी आपका निगेटिव है। तो यहाँ पे अगर आपका ये change in open interest positive में आता है और अच्छा खासा बिल्डअप देखने को मिलता है तो फिर 17,600 करीब भी जाता हुआ दिख सकता है, लेकिन अभी चांसेस कम है। अभी जो यहाँ पे हमें रास्ता क्लियर दिख रहा है सिर्फ 17,600 तक का रास्ता क्लियर दिख रहा है, इससे ऊपर जाने के चांसेस थोड़े से कम दिख रहे हैं nifty के। लेकिन अगर एनी how nifty इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकला, चांसेस कम है लेकिन निकल गया, तो यहाँ पे लगभग आपके 1 करोड़ के करीब क्या होंगे, कॉल राइटर्स ट्रैप होते हुए दिख जाएँगे। एज ए रिजल्ट जैसे इसके ऊपर निकलेगा ये आपका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करेगा, क्योंकि उसके बाद जैसे प्राइस थोड़ा बहुत भी नीचे आएगा ये सारे कॉल राइटर्स निकलने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आज का ही दिन है इनको निकलने के लिए, आज एनी how इनको निकलना पड़ेगा। इसलिए कॉल राइटर्स का और पुट राइटर्स तो हैं ही, इनके कारण से ये लेवल स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करेगा। लेकिन कब, जब इसको प्राइस ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, जिसके चांसेस थोड़े से कम दिख रहे हैं। वहीं अगर हम सत्रह सात सौ के लेवल पे देखें तो इधर आपके लगभग 1 करोड़ के करीब क्या दिख रहे हैं, कॉल राइटर्स दिख रहे हैं। और पुट राइटर्स की बात करें तो पुट राइटर्स बहुत कम है, सिर्फ 38 लाख के करीब है। मतलब एक चीज तो क्लियर है कि जो एक्सपायरी होगा वो सत्रह सात सौ के लेवल से नीचे ही होने वाला है, इसके ऊपर जाने के चांसेस कम है। तो मेन हर्डल आपका सत्रह सात सौ है, उसके नीचे सत्रह छह सौ भी एक हर्डल के रूप में काम करेगा। सपोर्ट लेवल काफी स्ट्रॉन्ग वाला है सत्रह पाँच सौ के लेवल पे, जिसके ब्रेक होने के चांसेस कम है। तो आज का जो मोमेंटम होने वाला वो सत्रह पाँच सौ से लेकर सत्रह सात सौ के बीच में होने के चांसेस बहुत ज़्यादा यहाँ पे हमें दिख रहे हैं। तो ऑप्शन चेन हमें एक ओवरऑल आइडिया दे दिया। अब हम वापस से चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं कि वहां पे क्या कुछ सिचुएशन क्रिएट हो रहा है। अब हम यहाँ पे वापस से चार्ट पे हैं। चार्ट पे क्यों आए, टाइम हो रहा है 9:40। अब चार्ट पे हम इसलिए आए क्योंकि देखिए प्राइस आपका ऊपर निकला और काफी दो स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल क्या किया, 17,600 के लेवल को ब्रेक किया और ब्रेक करते ये आपका 17,630 के करीब आ गया है। यानी काफी वॉल्यूम के साथ और काफी स्ट्रेंथ के साथ यहाँ पे 17,600 का लेवल ब्रेक हुआ है। और मैंने आपको ऑप्शन चेन पे हिंट किया था कि अगर ये लेवल ब्रेक होगा तो लगभग आपके 1 करोड़ के करीब क्या हो जाएंगे, कॉल राइटर्स ट्रैप हो जाएंगे। अब ये सारे कॉल राइटर्स ट्रैप ऑलरेडी हो चुके हैं। अब यहाँ पे जो है आपका सत्रह छह सौ का लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा। अब ये आपका सपोर्ट लेवल बन जाएगा। अब जैसे प्राइस इसके करीब आएगा कॉल राइटर्स निकलने की कोशिश करेंगे, प्राइस अब इसके करीब या फिर इसके नीचे ज़्यादा देर तक टिकने वाला नहीं है, वापस से आपका ऊपर साइड की तरफ जाता हुआ दिखेगा। तो जो हमारा स्टॉप लॉस काफ़ी नीचे था, उस स्टॉप लॉस को हम क्या करेंगे, 17,575 के लेवल पे ले आएंगे और हमारा जो बाइंग प्राइस था वो 17,550 के करीब था। यानी अब मुझे एनी how यहाँ पे 25 पॉइंट का प्रॉफिट सिक्योर कर लिया, यानी यहाँ पे हमने लॉसेस को अवॉइड कर दिया है। अब यहाँ पे हमारा जो फाइनल टारगेट प्राइस था उसके लिए जाएंगे, यानी यहाँ पे हम 17,650 के टारगेट को भी इग्नोर करते हुए डायरेक्ट 17,700 के टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे। यानी ये अब हमारा फाइनल टारगेट प्राइस होगा, क्योंकि यहाँ पे 17,600 का लेवल स्ट्रॉन्ग मोमेंटम के साथ टूटा और एक ही बार में टूटा है, यहाँ पे कोई हर्डल या फिर रेजिस्टेंस देखने को मिला ही नहीं है। तो क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल को इस तरीके से ब्रेक करता है, मतलब यहाँ पे अपसाइड मोमेंटम और आगे भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं, देखते हैं कि यहाँ पे आगे क्या कुछ हमें प्राइस एक्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हम एक बार फिर से ऑप्शन चेन पे आ गए, टाइम हो रहा नौ बज के पचास मिनट के करीब। अब यहाँ पे हम ऑप्शन चेन पे क्यों आए हैं, सबसे पहले यहाँ पे हम 17,600 के लेवल पे देखना चाहेंगे जहाँ पे प्राइस आपका ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे अगर हम पहले बात करें, जब हमने पहली बार ऑप्शन चेन पे आया था तो यहाँ पे क्या था, यहाँ पे चेंज इन ओपन इंटरेस्ट आपका निगेटिव में था, माइनस इलेवन लाख के करीब था, जबकि अभी यहाँ पे आपका पॉजिटिव हो गया, यानी लगभग आपका 18 लाख के करीब ओपन इंटरेस्ट का फ्रेश एडिशन हुआ है 17,600 के लेवल करीब। और यहाँ पे जो आपका ओवरऑल ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज होके हो गया लगभग आपका 58 लाख के करीब ओवरऑल ओपन इंटरेस्ट इंक्रीज होके हो गया, जबकि कॉल साइड की तरफ ये आपका 65 लाख के करीब ही बना हुआ है और इधर आपका जितना चेंज इन ओपन इंटरेस्ट था उतना ही बना हुआ है। तो फ्रेश जो यहाँ पे अभी एडिशन हमें देखने को मिल रहा है, जो फ्रेश बिल्डअप हमें देखने को मिल रहा है, वो यहाँ पे हमें पुट साइड की तरफ देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे पुट राइटर्स में कॉन्फिडेंस आ रहा है, इसलिए यहाँ पे वो जबरदस्त एंट्री कर रहे हैं और सिर्फ आपका कुछ मिनटों में ही 18 लाख का बिल्डअप यहाँ पे हमें देखने को मिल गया, 18 लाख फ्रेश पुट राइटर्स का एडिशन यहाँ पे देखने को मिल गया। तो यहाँ से भी हमें क्लियर कट आइडिया मिल रहा है कि जो सत्रह छः सौ का लेवल है वो आपका काफ़ी हद तक सपोर्ट के रूप में काम करने वाला है, क्योंकि यहाँ पे अच्छे खासे जो कॉल राइटर्स है वो यहाँ पे ट्रैप हो गए और यहाँ पे अब आपको कॉल राइटर्स कुछ कुछ क्वांटिटी में निकलते हुए भी दिख रहे हैं। पहले के कंपेरिजन में, पहले कंपेरिजन में अभी अगर हम देखें तो थोड़ा बहुत यहाँ पे हमें चेंजेस देखने को मिल रहा है और ये दिखा रहा है कि यहाँ पे ये लेवल है सपोर्ट के रूप में काम करेगा और यहाँ से प्राइस आपका ऊपर जाता हुआ ही दिखेगा। और फॉर द सेफ्टी पर्पस यहाँ पे हमने 17,575 के लेवल पे अपना स्टॉप लॉस लगा ही रखा, यानी यहाँ पे हमने लॉसेस को अवॉइड कर दिया। अब यहाँ पे हम थोड़ा बहुत 100 पॉइंट का टारगेट प्राइस के लिए डेफिनेटली जा सकते हैं। तो आपसे थोड़ी देर बाद हम डायरेक्ट चार्ट पे मिलते हैं जब हमें यहाँ पे कुछ एक्शन देखने को मिलेगा। उससे पहले एक और चीज़ देखना चाहेंगे कि ये जो अपसाइड मोमेंटम है वो कहाँ तक आता हुआ दिख सकता है। तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो 17,000 700 के लेवल पे भी देखना चाहेंगे यहाँ पे क्या कुछ हुआ है। यहाँ पे आपके पुट साइड की तरफ ज़्यादा कोई एडिशन नहीं हुआ, 40 लाख के करीब क्या है पुट राइटर्स बने हुए हैं और सिर्फ एडिशन यहाँ पे अभी भी निगेटिव में है, यानी पुट राइटर्स को यहाँ पे कोई भरोसा नहीं है। कॉल राइटर्स की बात करें तो कॉल राइटर्स में यहाँ पे देख सकते हैं 1 करोड़ 3 लाख के करीब क्या है यहाँ पे कॉल राइटर्स बने हुए हैं, ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे बना हुआ है, मतलब एनी how सत्रह सात सौ के ऊपर nifty जाने वाला नहीं है। तो हमारा जो फाइनल टारगेट प्राइस है सत्रह सात सौ करीब यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करना चाहेंगे। हम इस लेवल पे आने का वेट भी नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे इसे 5-10 पॉइंट पहले अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे ज़बरदस्त कॉल राइटिंग हो रखा और इतने कॉल राइटिंग के बावजूद ऊपर आ पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, डिफिकल्ट सिचुएशन होता है। और आज जो सिचुएशन है वो देख के लग नहीं रहा कि सत्रह सात सौ के ऊपर आ सकता है, तो इसलिए इसके करीब आते ही हम क्या करेंगे अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे अगर प्राइस आता है तो। देखिए अभी प्राइस आपका 17,600 से नीचे आ गया, आपका 17,590 के करीब ट्रेड करा, लेकिन मेरा एसएल इससे काफ़ी नीचे है, 17,575 करीब है। एसएल हिट हो गया तो कोई बात नहीं, वापस से 17,600 करीब आएगा तो हम फ्रेश पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। तो मिलते हैं हम चार्ट पे और देखते हैं कि वहाँ पे क्या कुछ प्राइस एक्शन हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आए, टाइम हो रहा आपका लगभग दस बज के दस मिनट के करीब। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने अपना एसएल कहाँ पे लाया था, 17,575 के लेवल पे अपना एसएल लाया था। अब यहाँ पे ये नीचे आया, लेकिन ये आपका 17,585 के करीब अपना लो बनाया, इसी के आसपास अपना लो बनाया, 2-3 पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है। तो मेरा एसएल यहाँ पे प्रोटेक्ट हो गया, एसएल यहाँ पे हिट नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे हमने रीजनेबल एसएल लगाया था। अब यहाँ पे प्राइस आपका देख सकते हैं 17,650 के करीब ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे आपने जो बाय पोजीशंस लिया था वो 17,550 के करीब बाय पोजीशंस इनिशिएट किया था, यानी मुझे यहाँ पे 100 पॉइंट के करीब प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख रहा। लेकिन यहाँ पे हम जल्दबाजी नहीं करेंगे, यहाँ पे हम थोड़ा और प्रॉफिट के लिए इंतजार करेंगे और यहाँ पे हमने लॉसेस को अवॉइड कर ही दिया, यानी यहाँ पे अब मुझे नुकसान नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे हम 17,700 के करीब के टारगेट प्राइस के लिए वेट करेंगे। तो आपसे कुछ देर बाद मिलते हैं जब आइदर इसने seventeen thousand seven, seventeen thousand five seventy five के लेवल पे आ जाए या नहीं तो 17,700 के करीब आ जाए, उस टाइम पे हम आपसे मिलते हैं। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आ गए और टाइम हो रहा है लगभग दस बज के तीस मिनट के करीब। अब देखिए प्राइस आपका 17,690 के करीब ट्रेड कर रहा और ये प्राइस कहाँ पे आ गया, जो हमारा टारगेट प्राइस था 17,700 करीब आ गया। अब आपका प्राइस ऊपर भी जा रहा है तो हम क्या करेंगे, यहीं पे अपना प्रॉफिट बुक करेंगे क्योंकि हमने ऑप्शन चेन को देखा इससे ऊपर जाने के चांसेस हमें थोड़े से कम दिख रहे हैं। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा इंतजार भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे दो काम कर सकते हैं, अगर आप स्ट्रिक्ट प्रॉफिट लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप स्ट्रिक्ट प्रॉफिट ले सकते हैं, आपको लगभग 150 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे मिल जाएगा। लेकिन अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं तो यहाँ पे जो एसएल है उसको आप यहाँ पे 17,675 के लेवल पे ला सकते हैं, यानी आप लगभग अपना 125 पॉइंट का प्रॉफिट सिक्योर कर लीजिए। अगर प्राइस और ऊपर गया तो यहाँ पे हम इस अपसाइड मूव से प्रॉफिट बना सकते हैं, ये भी एक तरीका है, लेकिन यहाँ पे ये तरीका ज़्यादा एडवाइजेबल नहीं है। सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पे 150 पॉइंट का प्रॉफिट बुक कर लेना है। अब देखिए अलग अलग सिचुएशन पे कैसे ट्रेड करना वो भी आपको समझ में आना चाहिए। यहाँ पे हम ट्रेलिंग एसएल के जरिए हम रिस्क नहीं लेंगे। हम क्या करेंगे, 150 पॉइंट का प्रॉफिट हमने सिक्योर कर लिया और हमने क्या देखा है कि 17,700 के लेवल पे मेजर हर्डल देखने को मिल रहा है। तो अगर यहाँ से प्राइस 17,700 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो यहाँ पे हम फ्रेश बाय पोजीशंस इनिशिएट करके उस अपसाइड मूव से भी हम प्रॉफिट बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे पहले हम अपने 150 पॉइंट के प्रॉफिट को सिक्योर करना चाहेंगे। और यहाँ पे देखिए 17,700 करीब आते ही बायर्स का स्ट्रेंथ कम हो गया। बायर्स का स्ट्रेंथ आपका यहीं से कम हो गया क्योंकि कैंडल का साइज छोटा होता जा रहा है। और यहाँ पे थोड़े बहुत सेलर्स अब यहाँ पे हमें एक्टिव दिख रहे हैं। तो यहाँ पे हम एक और थोड़ा सा कम रिस्क लेके ट्रेड ले सकते हैं। कैसा ट्रेड, ये आपको थोड़ा ध्यान से समझना है। 17,700 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है जो कि हमने ऑप्शन चेन पे ऑलरेडी देखा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एसएल लगाएंगे 17,725 का, ये मेरा एसएल होगा। और यहाँ पे हम sixteen thousand, seventeen thousand, sorry, seventeen thousand six ninety के करीब यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। यानी लगभग मेरा कितना का एसएल होगा, 30 से 40 पॉइंट करीब यहाँ पे मेरा एसएल होगा, यानी छोटा सा एसएल है। और यहाँ पे हम प्राइस की बात करें, टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो 17,600 के करीब यहाँ पे हम टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। लगभग यहाँ पे हम 80 पॉइंट के टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। हम ऑलरेडी 150 पॉइंट के प्रॉफिट में, तो 30 से 40 पॉइंट का यहाँ पे हम रिस्क ले सकते हैं। और यहाँ पे भी रिस्क रिवॉर्ड काफ़ी हद तक हमारे फेवर में, स्टॉप लॉस से डबल हमारा यहाँ पे टारगेट प्राइस बन रहा है। तो यहाँ पे हम अपना ट्रेडिंग सेटअप ऑलरेडी ले लेंगे, मिनिमम 17,680 के लेवल पे ले लेंगे, जो कि ऑलरेडी ट्रेड कर रहा था जिस टाइम पे हम आपको एक्सप्लेन कर रहे थे। और एसएल हम अपना इससे 30-40 पॉइंट ऊपर सेट कर देंगे। अब यहाँ पे हम आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं जब आइदर ये हमारे एसएल को हिट कर दे या नहीं तो हमारे टारगेट को हिट कर दे। अब हमारा यहाँ पे टारगेट क्या है, 17,600, इस लेवल को ये हिट करने वाला अगर यहाँ से प्राइस नीचे साइड की तरफ आया तो हम वेट करते हैं आइदर मेरा एसएल हिट हो या फिर टारगेट प्राइस हिट हो, इसलिए हम आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं। अब देखिए यहाँ पे टाइम हो रहा है लगभग 12 बजे के करीब और यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस क्या था, 17,600 था। हमारे टारगेट प्राइस को इसने आसानी से हिट कर दिया है, यानी टारगेट प्राइस मेरा हिट हो गया। यानी आज मुझे दो दो जगह प्रॉफिट मिला। अप साइड में बात करें तो मुझे यहाँ पे 150 पॉइंट का प्रॉफिट मिला और डाउन साइड की बात करें तो यहाँ से मुझे लगभग 80 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। तो एनी how यहाँ से हम 200 पॉइंट का प्रॉफिट हमने बना लिया है। अगर हम यहाँ पे ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, 17,500 के कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हम बाई करना प्रेफर करते हैं और यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करके निकलते हैं। तो यहाँ से भी हमें लगभग 100 पॉइंट का प्रॉफिट ऑप्शन से भी मिल जाता है। और यहाँ पे हम क्या करते हैं, 17,700 के पुट ऑप्शंस को भी बाई करना प्रेफर करते हैं। जो भी लोग पुट ऑप्शंस बाई करते हैं यहाँ से लगभग आपका 40 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ से भी बनाया जा सकता था, यानी 200 पॉइंट का प्रॉफिट आप फ्यूचर्स से बना सकते थे और लगभग आपका 120 से 140 पॉइंट का प्रॉफिट आप ऑप्शन से भी बना सकते थे। तो अलग-अलग तरीके से यहाँ पे आप ट्रेड कर सकते थे और आज के लिए यहाँ पे हमें सफिशिएंट प्रॉफिट मिल गया, तो हम ज़्यादा वेट नहीं करेंगे, हम अपना हीरो और जीरो कॉल के लिए वेट नहीं करेंगे, हम यहीं पे अपना प्रॉफिट बुक करके that's end of the day करके हम अपना मार्केट से निकल जाएंगे, क्योंकि सफिशिएंट प्रॉफिट आ गया है। अब मार्केट का अगला मोमेंटम कहाँ होगा वो थोड़ा सा डिसाइड कर पाना मुश्किल है, क्योंकि मार्केट ऊपर गया, एक रेजिस्टेंस लेवल को टच किया, फिर नीचे आ गया। अब आपका सपोर्ट लेवल ये है, रेजिस्टेंस लेवल ये है, इसके बीच में ट्रेड करा और इसके बीच में हम ट्रेडिंग डिसीजंस क्या लेंगे उसके बारे में ज़्यादा कुछ आइडिया नहीं मिल पा रहा, हम थोड़े से कंफ्यूज हैं, इसलिए हमें यहाँ पे प्रॉफिट मिल गया तो हम यहाँ पे मार्केट से निकलना चाहेंगे, ज़बरदस्ती का ट्रेड सेटअप हम फाइंड नहीं करेंगे। सो that's all. उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझ में आ गया होगा और कैसे हमने फर्स्ट हाफ में ही डिफरेंट मार्केट सिचुएशन को आइडेंटिफाई करते हुए ट्रेड सेटअप लिया वो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। और इस तरह का अगर सिचुएशन आगे भी जनरेट होता है तो आप इसी तरीके से रिएक्ट कर सकते हैं, जहां पे हमने स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा सा रखा था और टारगेट प्राइस काफ़ी बिग रखा था, यानी यहाँ पे हमारा रिस्क रिवॉर्ड भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर में था। सो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो that's all friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।